निरमा व शैम्पू भरकर जा रहा ट्रक पलटा, नहीं हुई कोई जनहानि। निर्दलीय प्रत्याशी विशाल ने शहर में प्रतिष्ठान व घर घर पहुंच मांगा जन आशीर्वाद। पार्टी के विरोधाभास से नहीं उभर पा रहे भाजपा के प्रत्याशी, कहना है हिना कावरे का। सारद सिवनी से किरनापुर मार्ग पर ग्राम पाला के समीप रविवार की सुबह निरमा व शैम्पू भरकर लांजी जा रहा ट्रक अचानक सामने श्वान आ जाने से अनियंत्रित होकर सड़क किनारे खेत में पलट गया। लेकिन इस हादसे में चालक व परिचालक को मामूली चोट आई व किसी तरह की जनहानि नहीं हुई। ट्रक पलटने की जानकारी लगते ही गांव के लोगों का हुजूम लग गया। इस संबंध में ट्रक चालक संदीप ने बताया कि वह जबलपुर से सामान भरकर लांजी जा रहे थे कि सुबह करीब 6 बजे पाला समीप यह हादसा घटित हुआ।
भैया जबलपुर से आया, इधर जा रहा था, क्या बोलते रांची।
हाँ, कैसे क्या हादसा हो गया?
हाँ। अरे वो रात में वो 4-6 बजे आया तो कुत्ता आ गया था, उससे बचाने चक्कर में वो साला गाड़ी।
किसी को कोई लगा क्या चोट वगैरह?
हाँ बस लगा है भैया जैसे इस हाथ में माजी कोई चीज़ नहीं लगा।
ऐसे ही।
जिले के बालाघाट विधानसभा क्षेत्र क्रमांक 111 के निर्दलीय प्रत्याशी अजय विशाल बिसेन ने रविवार को शहर मुख्यालय में ढोल नगाड़ों के साथ अपने दर्जनों समर्थकों के साथ सभी प्रतिष्ठानों में व घर घर जाकर लोगों से जन आशीर्वाद मांगा। निर्दलीय प्रत्याशी विशाल बिसेन, जो पूर्व में कांग्रेसी नेता थे, लेकिन उन्होंने इस बार चुनाव की घोषणा होने से पूर्व पार्टी से इस्तीफा देकर समर्थकों की मांग पर निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ने का ऐलान कर जनसंपर्क प्रारंभ कर दिया था। इस दौरान विशाल बिसेन ने कहा कि हमारी पहली प्राथमिकता बेहतर शिक्षा व स्वास्थ्य व बेरोजगारों को रोजगार दिलाना है। जिला कांग्रेस कमेटी कार्यालय बालाघाट में रविवार को दोपहर में AICC के लोकसभा पर्यवेक्षक डॉक्टर नरेश कुमार, विधायक सुश्री हिना कावरे, पूर्व सांसद विश्वेश्वर भगत एवं पूर्व सांसद बोध सिंह भगत ने एक पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए अपना पक्ष रखा। डॉक्टर नरेश कुमार ने कहा कि कल कटंगी में आयोजित कांग्रेस की भव्य जनसभा, जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे एवं प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ, राष्ट्रीय महासचिव रंजीत सुरजेवाला ने भाग लिया, जिस प्रकार से जनता की तरफ से इस कार्यक्रम को समर्थन मिल रहा है, उस आधार पर यह कहने में कोई संकोच नहीं है कि मध्य प्रदेश में आगामी 3 दिसंबर को जब चुनाव परिणाम सामने आएंगे तो निश्चित रूप से सत्ता परिवर्तन होगा और कांग्रेस पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने में सफल होगी।
और दूसरी बार प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ मुख्यमंत्री की शपथ ग्रहण करेंगे। पूरे प्रदेश में सत्ता विरोधी लहर साफ देखी जा सकती है।
विधानसभा 2021 में मामला उठाया था। यदि सरकार वास्तव में उसी समय कार्रवाई कर देती तो शायद इतना हमारा इतना खराब नहीं हो पाता, लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। भाई हमने तो लिखित में दिया, वो तो मैंने अपने फेसबुक पर भी डाला जो पत्राचार हुआ है। उसके बाद जब विधानसभा का सत्र आया उसके बाद भी मैंने मामला उठाया, सीबीआई की मैंने लड़ाई लड़ी, सामने गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी बैठे थे, वो मैंने अपनी आईडी पर डाला है और वो कोई फेक न्यूज़ नहीं, आप लोग खुद देख सकते हैं, विधानसभा की कार्रवाई कीजिए।
कुछ लोगों ने इस तरह की भ्रांतियां फैलाई कि आपकी अनुपस्थिति को लेके ये चर्चाएं चलाई, ठीक है। और आपने खुद हमारे हाईकमांड रणदीप सुरजेवाला जी को बताया कि किस तरीके से उनकी कमर में जो ये हेयर फ्रैक्चर आया हुआ था, जिसकी वजह से उनको जाना पड़ा था। और रही तीसरी बात, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का ये उद्देश्य तो था ही जो आप हिना जी ने बताया, दूसरा उद्देश्य राहुल जी का प्रोग्राम और आदरणीय कमलनाथ जी का प्रोग्राम, और चौथा आपका धन्यवाद देना था आप सबका, जिस तरीके से आप लोग पहुंचे, जिस तरीके से हमारी इस रैली को कवर किया।
प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सत्ता परिवर्तन की लहर है, जिसका जबरदस्त माहौल लांजी क्षेत्र में देखा जा रहा है। पिछले दो चुनाव की अपेक्षा इस बार के चुनाव में कांग्रेस भारी मतों से जीत दर्ज करेगी। भाजपा के प्रति जनता में भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। उक्त बातें लांजी विधायक व कांग्रेस प्रत्याशी सुश्री हिना कावरे ने EMS से चर्चा करते हुए कही। उन्होंने लांजी में भाजपा प्रत्याशी कर्राहे को टिकट मिलने पर पूर्व विधायक रमेश भटेरे व भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा ही विरोध करने के सवाल पर कहा कि ये उनके पार्टी का मामला है। हर बार लांजी का चुनावी माहौल चरम पर रहता था, लेकिन इस बार फीका नजर आ रहा है।
इसमें कोई दो मत नहीं है कि हमारी जो लांजी है वहाँ की जनता बहुत जागरूक है और वो खुलकर अपनी बात हमेशा सामने रखती है, वोटों के माध्यम से भी और बातों के माध्यम से भी। तो मुझे पूरा विश्वास है कि जो पूरे प्रदेश का माहौल है उसका जबरदस्त असर लांजी में रहेगा। आप तो देखिए पूरे प्रदेश में ही है। तो हमारे कार्यकर्ताओं में भी एक बड़ा एक जुनून रहता था, पर अभी हमारे सामने ऐसे उम्मीदवार आ गए हैं जो अपनी ही पार्टी के विरोधाभास से नहीं उभर पा रहे हैं, तो वो हमसे क्या लड़ेंगे। जिस दिन वो हमसे लड़ते तो हम उनसे लड़ते। यहाँ तो मैदान खुला है हमारे लिए। हमारे लोग तो यही प्रयास में कि जितना हम समेट सकते हैं हम समेट लें और लांजी क्षेत्र की जनता को मध्य प्रदेश में लांजी का स्थान सबसे सर्वोपरि रखने के लिए ये चुनाव हो रहा है। हमने सभी हमारे कार्यकर्ताओं से कहा है कि जो लोग भारतीय जनता पार्टी को वोट देते आ रहे हैं वो भी अपने मन से चाहते हैं कि कांग्रेस की सरकार बने, और ऐसी स्थिति में एक बार उनके पास आपको जाके निवेदन करना है और इस बात का निवेदन करना है कि जिस दिन हमारी सरकार आएगी आप हमारे कहने से भी कांग्रेस को वोट देते हैं तो निश्चित रूप से पूरे 5 साल आपको संघर्ष, आपको विपरीत समय में या आपकी जब भी कोई मुसीबत आएगी तो हमारी विधायक आपके साथ खड़ी रहेगी। इसी बात को लेकर हमारे कार्यकर्ता पहुंच रहे हैं।